हेलो माय यूट्यूब फैमली गूड मॉर्निंग और वेल्कम बैक टू मैं न्यू व्लॉग अभी बज़रे सुबा के आठ और आज भी मैं जल्दी उठ चुका हूँ आज तो मेरी नीन बहुत मस्त हो गई थी क्योंकि पिछले दो दिन से मैं चाचा के साथ सो रहा था एक छो अपना तन्नों की उठ जा क्योंकि आज स्पेशल पाराठा बना है तो फड़ा फट जाता हो फ्रेश हो जाता हूँ चाची अब भी पाराठा रेडी कर रही है मेरे लिए क्योंकि चाची को पता था मैं फ्रेश होने मुझे थोड़ा टाइम लगे और तब तक पाराठे थं पाराठा भी रेडी हो चुक है तम गर्मा गरम आज भी हम वापस जा रहे काफल लेने हमारे चाची भी आई है साथ में हम लोग डबा भी लेके गए क्योंकि आगे नीचे से हमें पानी भरना तो पानी भरके भी लेके आजेंगे जब हम लोग धर को आएगे तो फिलाल टाइम खतम होने का है तो बस जा रहे है एक्स्ट्रा लेंगे वाडी या कि बुवा को भी दे दूँगा तो चाची अभी वहाँ पर डबा रखने गई है जब हम लोग आज आएंगे काफल लेके फिर यह डबा भरके घर को लेके जाएंगे चाची ने देखिए वहाँ पर साइड में रख दिया है फिलाल तो इन लोग पानी भी रहे क्योंकि हमें बहुत उपर जाना है वह उदर यहां पर कहीं पर चट्र जरते प्यास है तो पहले रिफिल हो जा रहे अभी दो जन गाव वाले मिले थे तो हमने उन्हें भी इन्वाइट किया बट उन लोग भी श तो आज भी हम लोग जा रहे हैं एक्चुली में में जगा नहीं है बहुत उपर जाना पड़ रहा है जंगल के साइड अंदर वहां पर मिल रहा है और वहां पर हर कोई जाता नहीं है तो सोचा जाके लेके आते अब बुवा को भी दे देंगे तो फिलाल हमें रस्ते में ब है भालू लायन टाइगर साप सुवर सब आते तो थोड़ा बचके रहना पड़ेगा अब पता चल रहा है यहां पर एक काउ के भाई गए काफल लिने चाची बात कर रहे हैं वहां पर बहुत ज्यादा काफल है वह बोल रहे तो ऐसे हम लोग लोग डिस्टेंस में बात करत आवाज सुनाई देता है पूरा क्योंकि जंगल लेना तो आवाज घुमती है और इजीली सुनाई देती है पूरा पीस है आपे एकडम शान्ती बाकी किछी का आवाज सुनाई ने दे रहा ओ भाई है क्या उदर बहुत है आ रहो आ रहो बहुत उपर आगया अब यह और च अब लोग उसको छोड़ के ऊपर को जा रहे जा पर हम लोग को लाल एकडम मस रसीला मिलेगा उदर से लेंगे यह जोटा पेड़ है फिर भी आरे चोटा पेड़ होके भी यूजिली इतने छोटे पेड में नहीं आते तो उसमें थोड़े बहुत हुगे ओ शिट यह हम कहा रास्ता है क्या वापे है ना यह देखिए कैसे जाना पड़ रहे डर लग रहे कहां घिरना जाओ कहां कहां से जाना पड़ रहे हूं माइगाड फिलाल तो धूब भी बहुत लग रही है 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 इंदर काफल कि यह रे दिगा कॉन शाल है और हाँ यह पेड में बहुत है यह तो फड़ पड़ जाते वहां से लेते पहले यहां पर जाना है तो चाची के रहे पहले यहां पर जाना है तो यहां पर पहले देखते हैं फिर वह साइट जाएंगे लाल तो मुझे डर लग रहे देखिए मैं यहां पर हूं और यहां से सीधा नीचे तो समल के जाना करता हूं से आजा चीस जगे कंघ पर मिलना आप से और शिट इसमें कितने सारे वहत बड़े- cave देखिय। कितने बड़े बड़े काफल है यहां पर और यहां से नजारा देखो क्या मस्त है पूरा हमारा गाउ दिख रहा है वहां तक है हमारा गाउ यह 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 देखिए एक किलो एक किलो थाइली है अल्रेडी भाई ने निकाल दिया है अब हमारी बारी हम भी थोड़ा निकाले हैं ओ शिट कितने बड़े बड़े देखे पूरा लाल लाल जो काला होता है वो और ज्यादा टेश्टी और रसिला होता है यह साइड कितना अच्छा है देखो यहां पर खड़े रहके निकाल सकते बहुत नजदिक में फुल लाल ला कितने लाल है वाव यह पेड़ में एक भी कच्छा नहीं है सबके सब पके हुए तो इसके जो हटी रेते हो भी खा लेते हैं अच्छा होता है पेड़ के लिए चलिए मैं पड़ावट जाके और भी कलेक करता हूं कि बहुत चारा है पड़ावट ज्यादा भरना है हिए जाड में जाने के लिए और यो देगे पीछि रहानाथी केते अन्नु और मैं यहां पे है ये जाड पे निकल सकता है और चाची देखिए वह निछे जाड़ पे जहाब कर बहुत बहुत सरी काफल बद बहुत रिस्की है क्युक्दा पतला जाड़ है जो कि तूट सक लोग क्या कर रहे है उपर जा रहे नीचे तोड़के ला रहे फिर यहां पर निकल रखाब है यह भी निकला अब हम आ गया दूसरे जाड में सोचे एक ही जाड में इतना निकल गया और इसमें कितना निकलेगा और चाची भी दूसरे ज़ाड में मतलब आज हम लोग लगता 10 तो लेके जाने वाले हैं यह देखिए इतने बड़े बड़े वाउ और यह देखिए तीन चैर यह तहली पूरा पांच और यह भी बाकी है तो हमें आज पूरा लेके जाना है सब को बाट देंगे बुबा या तो जो भी बाजु वाले होंगे पड़ोस वाले सब को बाटके एक साथ खाईगे यह देखिए मैं कहां पर फस गया अब मुझे डर लग रहा है मैं कहां से और कैसे जाऊ मुझे तो लगता है यही ठीक रास्ता रहेगा आगे काटे भी है तो जाते समल के पैर भी ने दिखना अब तो जाए यहां पर फाइनली पोच गया तब आमें जाना उपर उपर देखिए इधर भी बहुत सारा काफल है वह दो जन तो चड़ गए अभी मैं जाता हूँ और अब से डखे घंधाई चो काई से ना कैसे करके बैट तो गया हूं यहां पर भी है यहां पर भी यहां पर शके सब जगा मैरे आऽस पस है पर समय पनी ले लिया तो अभी बस बाकिया खाली कर रहे हैं और यह वापिस से भरेंगे इसी को हम लोग ने यहाँ पर कम से कम 12-15 खिलो निकल लिया है फिर भी यहाँ पर देखे सब भरे पड़े फिलाल तो बहुत प्यास लगी है पानी यहाँ पर मिल रहे हैं हम लोग बीच जंग मतले इसमें तो और 20-25 किलो आराम से निकल जाएगा बहुत है फाइनली पूरा काफल निकल के हो गया है अभी भी स्टिल पेड़ में सब है बट हम लोग ने बहुत ही ज्यादा कलेक कर लिया जैसे कि देखिए यह पूरा थैली है पूरा थैली जमा कर लिया अभी इस तन्न सबसे पहले तो मुझे नीचे उतर के पंदेरा में पानी पीना है वहां पर पानी पींगे अच्छा मस थंड़ थंड़ फिरी घर पे जाएंगे क्योंकि बहुत ज्यादा प्यास लगी है यहां से व्यू देखिए कुछ ऐसा है हम कितना उपर जंगल में आये अब तो बहु अच्छा हुआ चाची ने एक्स्टा चुन्नी लाया तो अच्छे से टाइट से चुन्नी को बांध के हम लोग इसे पकड़ के लेके जाएंगे तो लो यह हो गया तयार अच्छा निकाल रहा हूं निकाल निकाल के हाथ देखिए कैसा हो गया फुरा लाल पीला नाकुन की वाट लग गई अभी घर पर जाके अच्छे से दोना पड़ेगा तन्नु कितने तेजी से जा रही है ओ माइगा तन्नु गिर जाएगे आराम से आराम से अबाबाबाबाबाबा शिट कि हम आचुके पंदेरा पानी भी भर लिया है हाथ भी दो दिया है यही पे ताकि घर पर पानी कमना पड़े तो बस अभी में पानी पी रहो फिर पानी पीके निकल जाएंगे घर को अब चाची और बाकी लेडिस लोग का मीटिंग चाले तो तब तक तन्नु भाई और मैं हम लोग सावान लेके चले जा रहे हैं यहां पर वेटके क्या करना बहुत धूब भी लग रहा है फाइनली बैक होम अभी सब को टेंशन है इतना साल रखना कहां पर क्यूंकि इसमे अदा थाइली भी ने हुआ है अभी तक खाली और यह इसमें पूरा भर गया अभी कापे रखना है कापे रखोगे दूसरा ने क्या रहो तो कि इतना बड़ा है फिर भी उसमें भर जाएगा कि ने देखते हैं नहीं आज आएगा आजाएगा ओशिट यह भी भर चुका है और अब भी थाईली में थोड़ा बच्चा है यह देखिए तो इतना सारा काफल लिये हैं यह मेरा फर्स्ट टैमें मैं इतना सारा देख रह और यह भी भरा हुआ देखिए अब यह थर्ड बरतन लिया है तो होप सो इसमें तो होई जाएगा देखिए इसमें भी फुल भर गया तो टोटल टोटल तीन बरतन अब लोग शॉक है जाची वोजा और कुछ समान होता एक्स्ट्रा थैली तो और लेते थे बापरे मैं तो समान लोगे तो नोगी निकाल की पूरा एक मैने आराम से चल जाएगा बर्ट यह दो तिन दिन से यादा चल ने सकता क्योंकि बाद में फीर खराब हो जाएगा सड़ जाएगा सुबा नौ बजे गए थे और अब बच चुके एक तेक देखिए चार घंटा लग गया निक निकलते पूरा पसीन आ गया बहुत ठक गया अभी फिलाल वेट कर रहा हो खाना बनने का फिर खाना खक के थोड़ा आराम करूंगा यहां पर चाची को इतने सारे काफल से अभी शांथी ने मिली खुशी ने मिली चाची बुर्ण अभी शाम को भी जाएंगे अधिक फिलाल तो चाची पूरा थेली और सब कुछ धोरी है क्योंकि थोड़ा बहुत वजन के कारण जो नीचे गा था वो पूरा उसका रस निकल गया थो थोड़ा थोड़ा तो चाची साफ सफाई कर रही है अधि मस्त बैटके खा रही है दादी आप इसमें लागा के उने खाए वह न है 85-90 प्लस है दादी फिलाल तो मैं अभी यहां पर बैटके एडिटिंग कर रहा है यह मेरा एडिटिंग प्लेस है यहीं पर बैटता हो क्योंकि यहां पर मुझे अच्छा परफेक्ट नेटवर्क मिलता है भावा भी यहां पर बढ़ी आती है तो मज़ा आता है यहां पर बैटके इत्माउ यहां परम पर बैटके ऑनाओ यहां पर बावा लाव यहां पर बावां पर लाव यहां पर ग.